Arth Parkash देखने वाले तमाम भाई बहनों को डॉक्टर स्वास्थ्य शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाई बहनों, आज हम बात करेंगे बड़ौदा इलेक्शन के बारे में। बड़ौदा यानी दंगल बड़ौदा का। जैसे अब आज की स्थिति के अंदर सभी पार्टियों ने अपने उम्मीदवार बड़ौदा के अंदर घोषित कर दिए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने इस राजनीतिक दंगल में Yogeshwardutt के ऊपर फिर दोबारा से अपना विश्वास दिलाया है। और अभी देखना है कि जिस तरह से Yogeshwardutt ने ओलंपिक में, दंगल में अपने देश को ओलंपिक मेडल दिलाए हैं, क्या क्या वो इस राजनीतिक दंगल में भारतीय जनता पार्टी की जो जो ये सीट जो आज तक कभी भी नहीं आई है, क्या वो जिताकर भारतीय जनता पार्टी की, की झोली में डाल सकेंगे? और बड़ौदा के बारे में हम एक आप, आपको विस्तारपूर्वक बताएंगे बड़ौदा की स्थिति क्या है और डिटेल में हम इससे बात करेंगे, यहाँ पर कितनी वोट वोटिंग है, इसके इसका क्या इम्पैक्ट है। बड़ौदा जो विधानसभा की कार्यशैली के अंदर तैंतीस नंबर सीट पर आती है और जब इसका अस्तित्व आया उन्नीस सौ सतासठ में हरियाणा बनने के बाद, और उन्नीस सौ अठासठ में यहाँ पर श्री श्यामचंद जी पहली बार विधायक बने और ये उन्नीस सौ अठासठ से लेकर 2005 तक ये सीट आरक्षित रही है। यानी यहाँ पर उन्नीस सौ दो हज़ार पाँच के बाद ये सीट जनरल कैटेगरी के अंदर कन्वर्ट हुई। और अगर हम देखें यहाँ पर तेरह बार इलेक्शन हो चुके हैं और तेरह बार इलेक्शन के अंदर यहाँ पर पाँच बार congress जीती है और सात बार जीती है inld. और जब हम बात करें inld, inld जब ताऊ देवीलाल जी का साम्राज्य था उस समय, और inld ने सात बार यहाँ पर अपनी फतेह हासिल की और inld के हाथ से ये सीट गई और पांच बार यहाँ पर congress पार्टी ने फतेह फतेह हासिल की। और या, या, यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी ने आज आज तक यहाँ पर जमानत भी नहीं बचा पाए थे, लेकिन अपनी जमानत वो दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन में यहाँ पर पहली बार बचा सके। अब हम बात करते हैं कि जो बड़ौदा है, बड़ौदा के बारे में दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर अपनी जमानत बचा पाई थी। लोकदल यहाँ से जीता और congress यहाँ से जीती। क्या कारण थे, क्या परिस्थितियां थी, उसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं बड़ौदा के बारे में। बड़ौदा में जाट बहुबल इलाका है यहाँ पर, और जाट ब्राह्मण और चमार वोट सेवनटीन सेवेंटी परसेंट है, यानी सत्तर परसेंट वोट इन तीनों कास्टों की यहाँ पर। और यहाँ पर जो जाटों के गोत हैं, मलिक नरवाल गोत्र के गांव यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं। और हम तरतीब वाइज बात करेंगे कि बड़ौदा के अंदर जो जाट है वो इक्यावन से बावन परसेंट वोट है यहाँ पर। यानी मैं फिर दोहरा रहा हूँ कि ये एरिया जाटों का एक वर्चस्व वाला एरिया है, क्योंकि यहाँ पर आधे से ज़्यादा परसेंटेज वोट जाटों की है और ब्राह्मणों की है नौ से दस परसेंट। यानी हम कैलकुलेशन की जाए तो जाटों की वोट है अस्सी हज़ार और ब्राह्मणों की है दस हज़ार अठारह हज़ार और चमार है एट से नाइन परसेंट यानी सतारह हज़ार वोट, और वाल्मीकि अठासठ सौ और धानक पैंसठ सौ, कुम्हार चार हज़ार और और बिरागी छब्बीस सौ। यानी ऑन the हम कह सकते हैं कि ये जो एरिया है ये जाटों का जाटों का एरिया, और यहाँ पर बहुत से मुद्दे होंगे फ्यूचर के अंदर, हम आपको बताते भी रहेंगे, अपडेट करते भी रहेंगे। अब जो बड़ौदा है इसके अंदर बड़ौदा मुख्य रूप से पानीपत गोहाना जींद रोड पर स्थित है और इसके दो इर्द गिर्द गांव हैं। यानी देखा जाए कि इलाके के नज़रिए से कथूरा, बड़ौदा, बुटाना और गोहाना, मुंडलाना के साइड वाले जो एरिया हैं वहाँ पर वोट वोट वोटें ज़्यादा हैं। और रही बात भैंस वाला की तरफ, यहाँ पर इस एरिया में वोटें कम हैं। और आज और लेकिन ये इलाका राजनीतिक तरीके से संगठित है और ये ये मुख्य रूप से ये हल्का लोक दल में, में चौधरी देवीलाल जी का गढ़ होता था, आज ये हल्का भूपिंदर सिंह हुड्डा का ये गढ़ है। इस बारे में हम कोई भी अतिशयोक्ति नहीं होगी कि मौजूदा स्थिति के अंदर अगर देखा जाए, अगर हम पुराने विशेषण देखे जाएं कि भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर जीतने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने उम्मीदवार सब खड़े कर दिए हैं। अब हम बात करेंगे बड़ौदा के गांव की कि बड़ौदा हलके में गांव हैं, वहां पर किस किस तरह के जनता, किस तरह के गोत्र हैं, वहां पर किस तरतीब भाई हमको बताते हैं। मलिक जो गोत्र है जाटों का, उसके चौदह गांव हैं, यानी सबसे ज़्यादा गांव मलिक गोत्र के हैं। उसके बाद नरवाल हैं, चार गांव हैं इनके, नठवालों के तीन हैं, सांगवान के दो और तीन के बीच में गांव हैं, हुड्डा के दो हैं, खोखर, मोर, कुंडू के अलावा आठ दस गोत्र के लोग इस एरिया में हैं। यानी आने वाले दिनों के अंदर हम आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन ये बहुत बड़ी बात है कि योगेश्वर दत्त पर भारतीय जनता पार्टी ने द्वारा से फिर विश्वास दिलाया और हरियाणा भवन ने सभी ने पैरवी की कि इस बार फिर से योगेश्वर दत्त को टिकट दिए जाए। अब ये देखना कि ये खिलाड़ी जिसने अपने रिकॉर्ड बनाए असली दंगल में जीत कर ओलंपिक में भी इन्होंने अपना वर्चस्व कायम किया, हिंदुस्तान को मेडल दिलाए। अब ये देखना कि जो बड़ौदा का राजनीतिक दंगल है इसमें वो कितनी किस हद तक वो सफल होते हैं, ये आने वाले दिनों के अंदर पता चलेगा। और और हम सब अर्थ प्रकाश की टीम आपको बड़ौदा के बारे में थोड़ी थोड़ी देर बाद हम आपको अपडेट करते रहेंगे। मैं डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।